जय हिंद साथियों। एक motivation लेकर के आपके बीच में मौजूद हूँ और आ, मैं हमेशा ये मानता हूँ कि जितने समर्पण भाव से, जितने कठोर परिश्रम से हम पूरा समय लेकर के, पूरा मन लेकर के, पूरा त्याग करके हम अपने लक्ष्य प्राप्ति में लगे होते हैं, तो बीच-बीच में ये जो अभिप्रेरणाएँ होती है, motivation होता है, ये ठीक उस इंजेक्शन की तरह काम करता है जैसे आपको एक अलग से कोई ऊर्जा, एक अलग से कोई शक्ति मिल गई हो। psychology में वैसे भी कहा गया है कि अभिप्रेरणा अधिगम का स्वर्णिम राजमार्ग होता है, स्किनर का एक प्रसिद्ध कथन है। तो कभी किताबों से हटकर भी हमको देखना होता है, कभी किताबों से हट करके कुछ चीजें ऐसी जो कहीं हमको ऊर्जाएँ दे रही हैं, जो कहीं हमको अभिप्रेरणाएँ दे रही हैं, हर उस स्रोत से आप अभिप्रेरणाएँ लीजिए। इसीलिए तो किसी शायर ने कहा कि धूप में निकलो, घटाओं में नहा कर देखो, धूप में निकलो, घटाओं में नहा कर देखो, जिंदगी क्या है किताबों को हटाकर देखो। तो हम कभी-कभी किताबों से हट करके इधर-उधर देखते हैं तो बहुत कुछ हमारी जिंदगी में होता है। और निश्चित तौर पर, और ये जो कहानी है, आप बछड़ा उठाते हो या भैंस, ये मैं कई बार अपने ऑनलाइन ऑफलाइन बैच में सुना चुका हूँ विद्यार्थियों को, बड़ी प्रेरणास्पद कहानी है और ये आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। एक ग्रामीण क्षेत्र का एक विद्यार्थी जो शहर में पढ़ने के लिए जाता है और वहाँ शहर में जाकर के वो जिस कॉलेज में एडमिशन लेता है वहाँ उसकी मित्रता एक शहर के रहने वाले एक बच्चे से होती है, अपने सहपाठी जो जो शहरी है। तो दोनों में मित्रता जो होती है बड़ी प्रगाढ़ होती जाती है, बड़ी प्रगाढ़ होती जाती है। एक दिन वो जो शहरी जो उसका दोस्त था वो उसको बोलता है कि तेरा गांव देखना है, मैंने कभी गांव नज़दीक से देखे नहीं है, गांव की जीवन शैली जो होती है वो मैंने कभी महसूस नहीं की है, तो मैं जाना चाहता हूँ तेरे गांव, मुझे एक दो दिन घुमा करके लेके आ। तो वो जो ग्रामीण परिवेश का बच्चा था वो उसको बोलता है कि चल ठीक है, तेरे को गांव लेकर के चलता हूँ, और उससे गांव लेकर के वो जाता है। एक दो दिन का प्रोग्राम बना करके वो गांव पहुंच जाते हैं। तो रात को शाम तक पहुंचते हैं, रात को खाना वाना खा के सोते हैं। सुबह जब वो घूमने के लिए निकलते हैं खेतों की तरफ, उसने कहा चल तेरे को खेत दिखा करके लाता हूँ। तो जैसे ही घर से निकलते हैं, थोड़ा दूर चल के अचानक वो जो ग्रामीण बच्चा था वो अचानक उस अपने शहरी दोस्त को रोकता है, बोलता है कि रुक, मुझे कुछ काम है। और वहाँ उसका भैंसों का एक बाड़ा था जहाँ कई सारी भैंसें जो थी वहाँ बंधी हुई थी। तो वो ग्रामीण परिवेश वाला विद्यार्थी अपने उस शहरी दोस्त से बोलता है कि मुझे दूध पीना है, मैं दूध पी लेता हूँ फिर अपन चलते हैं। तो शहरी बच्चे ने कहा कि ठीक है तू दूध पी ले। तो उस ग्रामीण बच्चे ने वहां पे एक भैंस जो खड़ी थी काफी भारी, वो उसने भैंस को दोनों हाथ से उठाया और अपने कंधों से ऊपर ले जा करके उसके जो थन थे, थन से सीधे मुँह लगा करके दूध पीने लगा। और ये देख करके, ये देख करके वो जो शहरी परिवेश वाला बच्चा था, उसकी आँखें आश्चर्य से फटी रह गई कि इतनी भारी भैंस इसने उठा कैसे ली? और अपने कंधे तक ऊंचाई पर ले जाकर उस भैंस को उठा के उसका दूध पी रहा है सीधे सीधे तो बड़े आश्चर्य, बहुत ज़्यादा आश्चर्य से वो भर जाता है। और जब वो जो उसका ग्रामीण दोस्त था, वो जब दूध पी करके भैंस को नीचे उतार देता है तो शहरी क्षेत्र वाला जो बच्चा था, जो अभी तक आश्चर्यचकित था, उसने सबसे पहले जो प्रश्न पूछा और उसने ये कहा उसको कि यार मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि इतनी भारी भैंस तूने उठा कैसे ली और वो भी कंधे से ऊपर। तो जो जवाब दिया उस ग्रामीण बच्चे ने, उसने जवाब कितना सुंदर दिया। उसने कहा कि ये भैंस भारी है, मुझे तो इस बात का पता नहीं है। मैं तो इस भैंस को तब से उठाता था, मेरे पिताजी तब से उठाते थे जब ये बिल्कुल छोटा सा बछड़ा था और मेरे पिताजी ने मुझे कहा कि इसको रोज उठा, मैं इसको रोज उठाता हूँ। और ये कब उस बछड़े से भैंस बन गया, कब इसका वज़न बढ़ता गया, मुझे आज तक पता नहीं लगा, क्योंकि मैं इसको जो प्रत्येक दिन उठाता हूँ तो मैं तो हमेशा ये सोच के उठाता हूँ, मेरी मानसिकता में ये होता है कि मैंने इसे कल ही तो उठाया था। विद्यार्थियों, एक बहुत बड़ा एक प्रेरणास्पद ये प्रसंग है। आप जब अपने सिलेबस से जुड़े बिंदुओं को समय समय पर समय समय पर और लगातार आप बछड़ा होता है तब आप उठाते जाते हो, आपको पता नहीं लगता है कि एक दिन आप उस सिचुएशन में पहुँच चुके हो कि आपको खुद ये पता नहीं होता है कि आप भैंस उठाने लगे हो। लेकिन ऐसे विद्यार्थी जो उस बछड़े को बड़ा होने देते हैं, वो उसको उठाते नहीं है, सिलेबस आपका पड़ा रहता है, तैयारियाँ आपकी पड़ी रहती हैं, फिर एक स्टेज पे जाकर के फिर सोचते कि आप सारी तैयारी कर लें, तब उनको पता लगता है कि वो तैयारियाँ जो है वो इतनी बड़ी हो गई हैं कि वो भैंस बन गई है और उस भैंस रूपी वज़न को अब वो उठाने में सक्षम नहीं है। तब उनको कष्ट होता है, तब उनके होश फाख्ता होते हैं, तब वो एकदम बेचैन हो जाते हैं और उस हड़बड़ी में, उस बेचैनी में, उस घबराहट में वो अपनी तैयारियों को कहीं ना कहीं अस्त व्यस्त कर लेते हैं। सुनियोजित तरीके से आपको चलना है, समय समय पर अपने सिलेबस का एक निश्चित लक्ष्य बना करके उसे समय समय पर आपको पूरा करते जाना है, पूरा करते जाना है और आपको एक दिन सच में ये पता लगेगा कि जिसे आप रोज उठा रहे हो, जिस बछड़े को आप रोज उठा रहे हो, वो एक दिन भैंस बन गया है। और ये मैं आपको बिल्कुल पक्का और अपने अनुभवों से मैं आपको इस बात को बोल रहा हूं। तो अपनी तैयारियाँ लगातार सतत करते चलिए। तैयारियाँ जो होती हैं, परीक्षा का लक्ष्य जो है वो आपके लिए इतना बड़ा नहीं है जितनी बड़ी आपकी आकांक्षाएँ हैं, लेकिन उन आकांक्षाओं को इतना बड़ा कीजिए और उसकी, उसके लिए आपकी जो भूख है वो भूख को इतना बड़ा कीजिए कि लक्ष्य छोटा पड़ जाए।
ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं हमेशा अपने विद्यार्थियों को एक बात ये बोलता हूँ कि सूरज की तरह चमकना चाहते हो, एपीजे अब्दुल कलाम का एक बहुत प्रसिद्ध मोटिवेशनल सेंटेंस है कि सूरज की तरह जलना चाहते हो तो सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो सूरज की तरह जलना आपको पड़ेगा। ये दिन आपके जलने के दिन है, ये आगामी छह माह जो है ये जलने के दिन है। और मैं आज आपके बीच में motivation इसलिए लेकर के आया था, आज 20 मार्च 2022 है, रविवार है। कल सोमवार से 21 मार्च से, जो सौभाग्य से मेरा बर्थडे भी है, जन्मदिन होता है, कल 21 मार्च से मैं double dose vaccine season two लेकर के आ रहा हूं। और उस double dose vaccine season two में आपके साथ फिर शानदार संवाद होगा। जो एप्लीकेशन है उस एप्लीकेशन में प्रातः आठ बजे एक टेस्ट डाला जाएगा जिसमें 10 प्रश्न होंगे methods के और psychology के। बहुत शानदार प्रश्न, बहुत शानदार लेवल के, ctet से भी ज्यादा कठिन स्तर के, या जिसपे मैं बहुत ज्यादा अच्छे से चर्चा करके आपको बहुत कुछ दे सकता हूं। ऐसे जो 10 प्रश्न आपके बीच में होंगे, वो 10 प्रश्नों को, उन 10 प्रश्नों को आप 10 चौक 40, चार ऑप्शन होते हैं, 10 चौक 40 प्रश्नों के रूप में हल होता हुआ देखेंगे 360 डिग्री एक्सप्लेनेशन के साथ डेली शाम को 8 बजे यूट्यूब चैनल पर। तो ये जो मेरा यूट्यूब चैनल है इसे आप सब्सक्राइब कीजिए, ये आपको बहुत ज्यादा आगामी 7 दिन तक ये सीजन 2 चलने वाला है। और हर वो बच्चा जो रीट दे रहा है, चाहे वो रीट लेवल फर्स्ट हो, रीट लेवल सेकंड कला वर्ग से हो, रीट लेवल सेकंड विज्ञान वर्ग से हो, विज्ञान गणित वर्ग से, उन सब के लिए सैकण्ड ग्रेड अगर किसी भी विषय से दे रहा हो, उन सब विषय के सैकण्ड ग्रेड वाले विद्यार्थियों के लिए और व्याख्याता भर्ती परीक्षा के विद्यार्थियों के लिए, ctet वाले बच्चों के लिए और किसी भी स्टेट की टेट वाले बच्चों के लिए, सब के लिए ये समान उपयोगी इसलिए है क्योंकि मैंने प्रश्न जो लिए हैं वो उभयनिष्ठ खंड वाले लिए हैं। मैंने सब्जेक्ट के स्पेशलाइजेशन से नहीं उठाए हैं प्रश्न, मैंने प्रश्न वो लिए हैं जो हर विषय में आएंगे, जो कॉमन आपका सिलेबस होता है। तो कल सोमवार 21 मार्च से, मैं फिर दोहरा रहा हूं, कल सोमवार 21 मार्च से 2022 से आ, मेरा ये सीजन 2 चालू होगा डबल डोज वैक्सीन का। और इस double dose vaccine season two में आप सबको जुड़ना है, बहुत अच्छे से जुड़ना है। और सुबह प्रातः एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। जिन बच्चों ने एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर के आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप सुबह 8 बजे टेस्ट दीजिए, टेस्ट में अपने आप को देखिए आप कितने प्राप्तांक लेकर के आ रहे हैं। और कल शाम को ही 8 बजे लाइव आकर के मैं यूट्यूब पर आपको उसका शानदार सॉल्यूशन कराने वाला हूं। उस एक्सप्लेनेशन को देख करके आपको सच में बहुत मजा आने वाला है। 7 दिन तक ये कार्यक्रम चलेगा और इस पूरे 7 दिन में मैं 10-10 प्रश्नों से 70 प्रश्न जो दूंगा और वो 70 प्रश्न के 4-4 ऑप्शन, सात चौक अट्ठाईस, दो सौ अस्सी प्रश्न के बराबर आपको मैटर मिलने वाला है। और ये आपके लिए बहुत बड़ा, ये मैंने आपको पिछला जब सीजन 1 में लेकर के आया था, सीजन 1 के भी वीडियोस जो है टेस्ट और वीडियोस एप्लीकेशन में मौजूद है, निःशुल्क मौजूद है, कोई शुल्क आपको नहीं देना है, इसका भी कोई शुल्क आपको नहीं देना है।
तो वो वीडियो मौजूद है। ये वीडियो आप देखेंगे, सीजन वन देखेंगे, सीजन टू कल से स्टार्ट कर रहा हूँ, सीजन थ्री फिर अगले महीने देखेंगे। ऐसे सीजन में लाता रहता हूँ, लाता रहूँगा आपके बीच में और परीक्षा तक आपके साथ बहुत अच्छे तरीके से काम करना है। मैं चाहता हूं कि प्रत्येक दिन आठ बजे, कल सोमवार 21 मार्च से प्रत्येक दिन आठ बजे आप यूट्यूब पर लाइव जुड़िए। मैं कल से लेके सात दिन तक आठ बजे यूट्यूब पे लाइव रहने वाला हूं। आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। आपके कुछ जो बछड़े हैं उनको भैंस बनने से पहले मैं कुछ मैं भी निपटाने में आपकी सहायता देता हूं। तो विद्यार्थियों, आप सभी को शुभकामनाएं, अच्छी तैयारी की शुभकामनाएं, और ये अच्छी तैयारियां आपकी लगातार बनी रहे, लगातार बने रहना इनका जरूरी है। आपकी आंखों में सपने का जिंदा रहना जरूरी है और उस सपने के लिए आपका बेचैन रहना जरूरी है। आंखों में अपने बेचैनियां लेकर चल रहे हो तो जिंदा हो तुम। आंखों में बेचैनियां, दिलों में बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम। ये आपको लेकर के चलनी है, दिलों में बेताबियां। और जब तक लक्ष्य के लिए आप बेताब नहीं है, आप बेचैन नहीं है, तब तक लक्ष्य आपसे दूर है। तो शुभकामनाएं आपको, बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेरा तो कल जन्म दिवस है, कल आप जुड़िए रात को आठ बजे, और मैं आठ बजे कल यूट्यूब पे शानदार प्रश्नों का सीजन वन का, सीजन टू का फर्स्ट पेपर लेकर के आपके बीच में आता हूं। मैं प्रतीक्षा करूंगा आपकी ठीक आठ बजे। इस वीडियो को आप जितना शेयर कर सकते हैं, जितने विद्यार्थी हैं तो सबका फायदा होगा। ये आपका उत्तरदायित्व होता है, आप उत्तरदायित्व को पूरा कीजिए। और मैं कल सुबह आठ बजे टेस्ट पब्लिश हो जाएगा, इक्कीस मार्च को सुबह आठ बजे आप टेस्ट अटेम्प्ट कीजिए, रात को उसका वीडियो सॉल्यूशन दीजिए। तो चलिए साथियों, चलिए साथियों, आपको बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को जितना आप भेज सकते हैं बच्चों तक, विद्यार्थियों तक, सबके फायदे के लिए, वो आपका एक सहयोग होगा उन बच्चों के लिए। एक अच्छी चीज़, अच्छी वीडियो, अच्छे प्रश्न, तैयारी का अच्छा प्लेटफॉर्म बच्चों तक पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय भारत।